अलो गाईज, विकी पीडिया चैनल में आपका स्वागत है, मैं भी पुल जैन, आज आपको बताने जा रहा हूं, कॉमर्सियल मैथामेटिक्स में पर्मुटेशन कॉम्बिनेशन का लेक्चर फाइब जो है, वह आज हम आपको देने जा रहे हैं, तो देखते रहे हैं, विकी कॉम्बिनेशन की, जो विवर पहली बार इस वीडियो को देख रहे हैं, तो पहले इस से आगे की वीडियो को आप देख लें, जिससे आपको जो आपका टॉपिक है, वो किलियर हो सके, ठीक है, चलिए हम यहाँ पर एक्सरसाइज 5C को सॉल्व कर रहे हैं, और हम मुरारी जाल की जो पुस्तक है, उसे लगा रहे है, ठीक है, तो आप भी उस पुस्तक को ले लीजिए, और कुछ टॉपिक इस वर्स COVID-19 के चलते हुए, कुछ कम हो गए है, स्लेवर्स में, तो जैसे जैसे मैं सॉल्व करता हुआ जा रहा हूं, कभी एक वीडियो बना दूँगा, आपको बता दूगा कि कौन-कौन से टॉपिक कम हो गए है, ठीक है, चलिए हम टॉपिक की तरफ चलते हैं, यहां क्या लिखा हुए, एक्सरसाज 5C में, उन वस्तुओं के करमचे जो अशमान नहीं है, ठीक है, अब समान वस्तुओं की बात कम कर रहे हैं, जैसे यहां पर अन वस्तुओं के करमचे ग्याद करना जो एक बार में सब को लेकर प्राप्त होते हैं, यह तो किताब की भाषा है, हम अपनी भाषा में आपको बता दें, जैसे कभी-कभी कुछ स्पेलिंग लिखी होती है, जिनमें डवल लेटर आ जाते हैं, जैसे स्कूल है, स्कूल में सब दोते हैं, वो डवल डवल आते हैं, तो उनको किस तरीके से हम ग्याद करते हैं, अब यहाँ पर दे के कुछ, उन एन वस्तुओं के करमचे ग्याद करना जो एक बार में सब को लेकर प्राप्त होते हैं, जबकि एन वस्तुओं में पी वस्तुओं एक प्रकार की समान है Q बस्तु है दूसरे प्रकार की समाने आर बस्तु है जब तीसरे प्रकार की समाने तो सेस बस्तु है यदि अशमान है तो सभी बस्तु है एक साथ लेकर बने करमच्यों की संक्या फैक्टोरिया लैन यहां पर जैसे स्पैलिंग कोई भी ली है तो उसके सारे लेटर जितने भी होंगे वह यहां आएंगे और डवल डवल लेटर जो भी होंगे उने अलग अलग तरीके से यहां पर लिख दिया जाएगा यह एक फॉर्म है चलिए साइध आपको अभी फॉर्म से किलियर नहीं हुआ होगा लेकिन कुश्चन जब हम करेंगे तो आपको एक्जेक्ट किलियर हो जाएगा यह मेरा कॉंफिडेंस है यहां देखे कुश्चन अबर फस्ट जो है चमक और दमक के अक्षरों को कितने भिन्ने क्रमों से लिख सकते हैं अब यहां देखे चमक लिखा है और दमक लिखा है यहां पर लेटर कितने एक दो तीन चार पांच है यानि कुल छे अक सब्सक्राइब को कितने प्रकार से लिख सकते हैं अब देखे इंडिया जो इंडिया है वह पांच लेटर है इंडिया ओर इसमें आई दो बार एज़ तो अनको समुझ में आरा है ना थोड़ा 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 पांच चार तीन दो अब आउन टूवगया तो वीडियो को लाइक करना और सेयर करना जिससे और भी आपकी तरह बहुत बच्चे हैं नहीं उनको मिल पारा है लाव तो उनको बताईए कि इस चैनल पर कॉमर्सियल मैट की आपकी वीडियो चल रही है आप उनको भी बता दीजिए जिससे वह भी लाव ले सकता है चलिए नेक्स कोशन है भारत भारत सब्द के अक्षरों को कितने प्रकार से लिखा चा सकता है तो सब्द को कितने प्रकार से लिखा जाता है अब यहां देखे है GIRist कितने हैं दो 거지 एक यह है और यह है इस Muk in नहूसर ke यह और अपके दो यहां पर देखिए मैंने वही लिखा है C2 है 8 2 है और T2 है तो अब इस्ट क्रम्चे हो जाएगा फैक्टोरियल 8 अपन फैक्टोरियल 2 फैक्टोरियल 8 को अगर हम ओपन करते हैं तो 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 हो गया 2, 2 हो गया तो 2 से 8 कट गया ठीक है यह नेक्ट वैलू बजी 7, 6, 5, 4, 3, 2 ठीक है कुशन नमर 5 जो है वो है कमेटी सब्द के अक्षरों को कितने भिन्विन करमाँ से लिख सकते हैं कुल अक्षर है 9 ती दो है ए दो है और एम दो अभी शिक्रम्चवर फैक्टोरियल 9 अपन फैक्टोरियल 2 इन्टोरियल 2 ठीक है 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 ठीक है यह हो गया इसमें 2, 2, 2, 2 से यह कट गया हमारा 8 कट जाएगा और यह जो बैलू है वो आप निकाल लेना ठीक है मैना नहीं निकाल ल लिखी है यहां इसमेलिंग मैं ठीक है एक लंबी चुड़ी इसमेलिंग लिख दी है सब्दों के अक्ष्णों से कितने सब्द बनाए जा सकते हैं इनमें से कितने सब्दों मैं 3 N करमागत आये हैं यहानि करम से आये हैं अब इसमें जो लेटर की संक्या 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, नो दस ग्यारा वारा तेरा चौदा लेटर है इस पेलिग में अब यहां पर जो लेटर है यह चौदा लेटर है इसमें इसमें टी दो है एन तीन है ओ दो है ठीक है देखिए ओ यहां पर मुझे दो दिखाई दे रहे हैं टी भी यहां पर दो दिखाई दे रहे हैं ठीक है और O N N आवोर देख लीजे O N एक येरा एक येरा और एक येरा थिन N ठीक है तो चाओध है अप़न स्वाल्व करेंगा तो आप स्वाल्व कर ले न है भी ये लिध्र अगरे थी है फिर आपका 13 फिर आपका 12 फिर आपका 10 फिर 9 फिर 8 साथ, छे, पांच, चार, तीन, और लाश्ट दो, ठीक है, और यह हो जाएगा, दो, तीन, दो, और दो, यह हो गया, ठीक है, चलिए, नेक्स कुश्चन है, अरेंज, अरेंज, अरेंज क्या होता है, अरेंज सब्दे के अक्षरों से कितने एक्रमचया बना जा सकते हैं, जब कि दोनों आर साथ साथ ना है, अब अरेंज में लेटर कितने हैं, अरेंज में साथ अक्षर है, जिनमें से दो ए हैं, दो आर हैं, ठीक है, अब सेस्ट लेट हम काटेंगे तो यह चार काट दी हमने पूरा-पूरा यह बेलू हमारे पास बची यह अंसर आगया 1207 ठीक है ठीक अब यहां पर जो कंडीजन है यह हमने 7 लेटर का निकाला है अब हम इसमें निकालेंगे जब दोनो आर 7-7 ना आएं तो पहले आर 7-7 आएंगे तब देखें बने दो को एक बना दिया तो हमारे पास लेटर कितने रहते है डीक और अरेंज सबद में देखे जरा आरेंज में आपके लेटर थे दो Search le तो पर पर आउर को एक साथ रखने पर यह एक हो गया अब इसमें दोनों आर साथ साथ लेटर हमने रखें तो बारेज सो साथ इसमें से 360 घटा दिया क्योंकि दोनों आँ gli 26 up안े और नहीं आने वाला एक्रम है 1260, और आने वाला एक्रम है 360, 1260 में से 360 गटा दिये, ये 9 से आगया, अब रह स्क ज्यून है, जब दोनो आइवर और दोनो एब्य साथ साथ नहाए, तो उने अलग अलग एक अच्छा लीने प रखाने साथ लेटर है धो ऑर और जो एकको एक साथ बैठाया तो इनको एक माल लिया है अब एक वॉक्स दो उप Amen यह है नहीं था कोई सथी करन्च फाइं फैक्टोर तू इंतू ótकूल फैक्टोर तू इंतू बच्ट्रच पांच 5 को हम जब open करेंगे तो 5, 4, 3, 2, 1 5, 4, 20 या 60 दूनी 120 आ जाएगा नेक्स कुशन है हमारा देखे यहां पर लिखा है 10 लाक से बड़ी कितनी संखिया है 2, 3, 0, 3, 4, 2, 3 अंकों से बन सकती है अब 10 लाक से बड़ी संखिया है यह संखिया है 7 ठीक है अब यहां देखे 10 लाक से बड़ी संखिया में भी 7 अंक ही होंगे दिये हुए अंक 2, 3, 0, 3, 4 यह अंक दिये हुए है इनसे ही अब यहां देखे 2 बार आया है अंक 2, 2 बार आया है अंक 3, 3 बार आया है अंक और 6 अंक 20 बार आया है तो हमने गाता, इसका कल करम से निकाला है नी कला será थैक्तों हमनेнул हवादा से उसके शुल्वल गिए दो की जिइ अन्हें कि लिकता है यहां देखिये इनने बेभी कुम चे सामशल है जिन Snapchat जे में nesil lieudole alay gent अब कभी-कभी किया होता है जो संख्या हमारे सामने दीव ही है, यह संख्या जो है दो, तीन, जीरो, तीन, तीन, तसलाग अंकों से बनी है अगर अंक प्रारहम में ही जीरो आ जाए, तो हमारे पास जो अंक हैं वो छे रह जाएंगे साथ अंकों से 10 लाग बनता है अगर स्टार्टिंग में ही जीरो रख देंगे तो फिर इस जीरो का मेट नहीं रह जाएगा 10 लाग के लिए ठीक है तो यहां पर 6 अंक रह जाएंगे फैक्टॉलियन 6 अपाउन फैक्टॉलियन 2 अपाउन फैक्टॉलियन 3 हम जब इसको तो 2 से हमारा ये 2 कैंसल हो गया 3 से 3 कैंसल हो गया 2 से 35 दूनी 60 60 आ गया अब 20 क्रम्चे जो हो जाएगा वो 400 अब 20 क्रम्चे जो हो जाएगा वो 400 60 गटाए 360 आपके रहे गया यानि 360 प्रकार से हम संक्याओं को बना सकते नेक्स फैक्स कुशन है। 40,000 से बड़ी कितनी संक्याओं नगे है, एक 2 3 9 4 4 2 2 3 अगओं से बन सकती है छी क यहां लिखा है दिये हुए अंक एक दो तीन कौमा दो कौमा एक में कुल पांच अंक हैं इन में तीन सदा मद्द में रहता है मैंने यह मद्द में तीन बैठा दिया तोटल पांच अंकों की संक्या है, हमारे पास तीन हमने मद्द में बठा दिया, आप नंबर रह गए-एक, दो, तीन, चार, जिसमैं एक तो बार आता है, एक भी दो बार राता है, तो हमने इसको किया, अभी Уट करम चैर, तो यह हो जाएगा फॉर थी टू बन और तू तू से टू यह हमने फॉर कैंसिल कर दिये आंसर आगया सिक्स नेक्स कुशन कुशन नमर 11 चे मित्रों को के तने परकार से कोई बिक्ति आमनतरत कर सकता एजब कि उसके पास तीन हुआरे को हमनतरत कर सकतै liberty जेए पहले नोकर को बेच को बिला सकता है या फिर दूसरे नोकर को भी वेच सकता है और तीसरे नोकर को यानि एक मित्र को बिलाने के उसके पास तीन प्रकार है ठीक है तो हमने यहां पर लिखा इसी प्रकार पहले मित्र को दूसरे मित्र को तीसरे मित्र को चौते मित्र को पांच last second कुष्रमा Two स का कुष्रमा 12 मोहन अपने PUNCH MUT bölॉपर चौह प्रते अमीद्वार के तु प्रते हुआ 말고 प्रते होँ के पृष्रमा पाने का अजिकारी है अब यहां देखिए प्रते हैं CMUT को देने के 6 प्रते हैं CMUT को वो अबने मत देदेगा च्छाए प्रकार से ठीक है ऐस तरह से ये 5 मत छै इंट 9 ओा रहा रहा है सात अजास, सात سو चियत्तर कुशन नमर थायटीन है कितने प्रकास 가지 पन्च पारितोसक चर खिलाड़ींगों में बात या सकते जब कि प्रतेख पन्च पारितोसक प्राप्ट कर सकता है मैंने या लखा पहला प पर उसका चार खिलाड़ींगों किसी भी खिलाडी को बाटा जा सकता है पारी तोशिक का मतलब होता है पुरुसकार इनाम ठीक है गिप्ट पांच पारी तोशिक चार खिलाडी को बाटा जा सकते हैं जब कि प्रते एक पांच पारी तोशिक वरत भाटा जा सकता है. पांच पारितों से बाटने का वीस्ठ परकार जो हो गया और चार-प्राइश में सिर्कुलर प्रेमिटेशन, जब कोई विक्ति गोल Mrs. है में बैठता है तो उसका क्रमचे क्या होगा? ठीक है चली हम इसको लेके चलते हैं नया टॉपिक है लेकिन इसके दोई तीन कोश्चन है आपकी बुक में देखें यहाँ पर इसको कैसे लिखा जाता है जरा देखिए जैसे अगर हम एक सरल रेखा में किसी फ्यक्ति को बैठा हैं बिन बिन क्रमों में रखें तो उसे फैक्टोरियल एन क्रम चैप राप्त होंगे अगर किसी व्यक्ति को सीधी रेखा में बैठा रा जाए ठीक है तो उसे फैक्टोरियल एन परकार से बैठा जा जा सकता है क्योंकि गोल मेज के चारो तरफ n पूर्चों के खरती समझे होते हैं फैक्ट्रील N अपॉन N, यहां से हमने N in 2 फैक्ट्रील N माइनस बन इपॉन होंगे, क्योंकि जब भी गोल मेज में बैठाओंगे तो इसके तो सिरे होतें दो रहाखया होतें दो, लेकिन गोल मेज के सिर्वाइ बंद हो जाता है, तो इसमें से एक कम हो जाएगा बैठाने का तरीका, तो इसलिए N मायनिस बन होता है, अगर तेखो, ये तो गोल मेज का तरीका है कि गोल मेज में चार तरफ पुरसों को जो बैठाएंगे या महलाओ बैठाएंगे मैंने यहापे लिख भी दिया फूलों को रखने का कोई करम नहीं होता कोई भेद नहीं है चाहे कैसे भी रख सकते हो तो इसका जो फॉर्म है एक वट्टे तो फैक्टॉरियल एन माइनस बनाता है ठीक है अब क्योंकि दोनों और उनकी संक्या बरावर होती है अगर हमने इस तरीके से रखा गड़ी के बिपरी दिसा में ठीक है इस तरीके से रखा तभी उसके दिसा में कोई फरक नहीं पड़ेगा संक्याएं बरावरे चलिए कुश्छन की तरफ चलते हैं थोड़ा आपको और क्लियर हो जाएगा किसी गोल मेज के चारो तरफ साथ भारती है तरफा साथ अंगरेज कितने प्रकार से बैठ सकते हैं अब देखो, सबसे पहले हमने साथ भारती को गोल मेज के चारो तरफ बैठाएंगे तो शाथ बैठा सकते हैं है और साथ साथ प्रकार से साथ भारतियों को बैठाया तो उनके बैठने का जो क्रम है वो उनके बीच में साथ एक स्थान 2 3까 50 यानि 2 भारतियों के बीच में हम एक अंग्रेज बैठा सकते हैं हमने यह लिखा जिसमें साथ अंग्रेज परत reporting दो भारतिये बीच कि इस्तान पर फैक्टोरियल 7 प्रकार से बैट सकते हैं बदल बदल के तो इसका जो अभीष्ट करमचे हो जाएगा वो है फैक्टोरियल 7 इंटू फैक्टोरियल 6 मल्टिप्राई कर लेना अंसर आपका आजाएगा नेक्स कुशन है किसी गोल मेज के चारो तरह तीन पुरुस तीन मेलाओं को कितने प्रकार से बैठा जा सकता है ठीक है अब देखे गोल मेज के चारो तीन पुरुस हमने ये बैठा है तीन पुरुस ये कि ये बैठा है ये बैठा है ये बैठा है तो 3 गोल मेज में जब पुरस किसी भी बैक्तिव को बैठाएंगे तो एक कम बैठेगा संक्या से तो 3 माइनस बन ये ये फैक्टरिल 2 आ गया इस परकार से बैठाएंगे इनके बीच तीन इस्थान है, एक इस्थान, दो इस्थान और तीन इस्थान है तो फैक्टरिल टू इन्टू फैक्टरिल ठी, यह आ गया टू टू ठी दो दूनी uden चार्ट यह बार. Next Question है, दस फ्हेंन बिन परकार के फूलों से, कितनी परकार की माला बनाया सकती है? अभी हम फूलों की डिसक्स कर रहे थे, नोको किसी भी फूल को किसी भी इस्तान पर रका गुला कार माला बनाई आ सकती है यहाँ पर घडी के विप्री दिसा और घडी की दिसा में कोई भेद नहीं होता, कोई फरक नहीं पड़ता चाहे आपके दर्स से भी बना लो को कि फूलों का कोई किरम नहीं होता ठीक है तो इसका जो फूलों का जो फॉर्म है जिसमें कोई भेद नहीं होता वो होता है फैक्टोरियल एन माइनस बन अपॉन टू यहाँ फूल की जगह कुछ और भी आ सकता है इसा नहीं है मोती आ सकता है ठीक है कुछ भी आ सकता है तो फैक्टोरिय बन वाई टू टू दस में से एक घटाया नोव बट्टे दो आ गया फैक्टोरियल आ ठीक है इसको सॉल्व कर लेगा इसका जो लाश्ट कुष्चन वो देखिए च्छे वेक्ति एक गोल मेज के चारों तरफ कितने प्रकार से बैठाया सकते है जब कि भिन्यविन प्रकार से बैठने में एक बार बैठे हुए पडोसी दुबारा पास पास ना बैठे अब यहां देखिए मैंने छे वेक्तियों को बैठाया एक दो तीन चार पांच छे वेक्ति एक गोल मेज के चारों तरफ बैठाने में ने बैठा दिये जब कि भिन्यविन प्रकार से बैठाने में एक बार बैठे हुए पडोसी दुबारा ना बैठे इसलिए यहां दिछना वर्त अब यहां समझने की कोश़्त करना नहीं तो इसका कोई करम नहीं है तो इसका कोई करम नहीं है यहां तो सच्ट्रावरति और वाम वर्ति का कोई करम करेगा इस ब्रौन की माला की तरही काम करेगा, तो हमने लिखा, खै violInt करम्च़भा Nine-D涼 व्हें एक व्डट्टे दू, फैक्र एक एक बट्ट्रू सिक्स-मा गशन नहीं यह हो गया, फैक्र आपका आउनसर ओस्धाई अगया, फिर भी अगर आपकी कोई प्रॉब्लम रह गही हो त आपका दिन शुब रहे